सिनेमा की छोटी बड़ी तमाम खबरों का बुलेटिन यानी The Cinema Show शुरू हो चुका है। मेरा नाम है सरवत और चलिए बताती हूँ आज की खबरें। भारत की स्वर कोकिला Lata Mangeshkar का कल निधन हो गया। मुंबई के शिवाजी पार्क में उनका अंतिम संस्कार किया गया। उनकी बहन Asha Bhosle ने सोशल मीडिया पर बचपन की तस्वीर शेयर कर उन्हें याद किया। पोस्ट करते हुए लिखा, बचपन के दिन भी क्या दिन थे। जाने माने लिरिसिस्ट Gulzar ने भी Lata Mangeshkar को याद किया। न्यूज एजेंसी से बात करते हुए Gulzar ने कहा कि Lata Mangeshkar अपने आप में करिश्मा थी और ये करिश्मा मुकम्मल हो गया। लता और Gulzar ने खामोशी, किनारा, लेकिन रुदाली और मासूम जैसी फिल्मों में साथ काम किया है। Lata Mangeshkar को अंतिम विदाई देने पहुंचे Shah Rukh Khan का एक वीडियो वायरल हो रहा है। लोग इसे शेयर करके आरोप लगा रहे हैं कि इस वीडियो में शाहरुख थूकते नजर आ रहे हैं। यह आरोप पूरी तरह से गलत है। दरअसल शाहरुख Lata Mangeshkar की अंतिम विदाई में दुआ पढ़ते हुए और फूंकते हुए दिख रहे हैं, जिसे लेकर कुछ नफरती लोगों ने उनकी ट्रोलिंग शुरू कर दी। Lata Mangeshkar की अंतिम विदाई से ही शाहरुख की एक और तस्वीर वायरल हो रही है, जिसमें शाहरुख दोनों हाथ खोलकर दुआ पढ़ते हुए और उनके बगल में खड़ी मोहतरमा हाथ जोड़कर प्रार्थना करती दिख रही हैं। इस तस्वीर को सोशल मीडिया पर हाथों हाथ लिया गया। लोगों ने इसे आइडिया ऑफ इंडिया बताया, जहां दो अलग-अलग फेथ के लोग अपने ईश्वर से दिवंगत आत्मा के लिए प्रार्थना कर रहे थे। साथ ही कुछ लोगों को कंफ्यूजन भी हुआ कि शाहरुख के बगल में खड़ी लेडी Gauri Khan है। ट्विटर पर सुबह से ही Gauri Khan ट्रेंड भी हो रहा है, मगर ये गौरी नहीं बल्कि Shah Rukh Khan की मैनेजर पूजा है, जो Lata Mangeshkar के अंतिम दर्शन के लिए एसआरके के साथ गई थी। Lata Mangeshkar की एक तस्वीर सोशल मीडिया पर खूब फैल रही है, जिसमें उनकी गोद में बेबी Rishi Kapoor दिखाई दे रहे हैं। ये तस्वीर नीतू सिंह ने Lata Mangeshkar की याद में शेयर की थी। सोशल मीडिया पर एक वीडियो भी वायरल हो रहा है, जिसे Lata Mangeshkar का आखिरी वीडियो कहा जा रहा है। बताया जा रहा है कि ये वीडियो उनके हॉस्पिटल में एडमिट होने के कुछ दिन पहले का है। वीडियो में वो काफी कमजोर लग रही हैं। आमिर खान थ्री इडियट्स की शूटिंग के दौरान चंदेरी पहुंचे थे, जहां एक बुनकर के घर पर बैठकर उन्होंने खाना खाया था। उन्हें अपना दोस्त भी बताया था। अब बुनकर की पत्नी का कहना है कि आमिर ने उनके पति से किया वादा तोड़ दिया। उन्होंने बताया कि परिवार की माली हालत खराब है। आमिर जब घर पर आए थे तो उन्होंने बुनकर के बच्चों की पढ़ाई का इंतजाम करने का वादा किया था, मगर उनकी तरफ से कोई मदद नहीं आई है। आमिर के दिए नंबर पर उन्होंने फोन भी किया, मगर नंबर नहीं लगा। फिलहाल बीड़ी बनाकर परिवार का खर्चा चल रहा है। सोनी चैनल का फेमस शो CID बंद हो गया है। एसीपी प्रद्युमन का रोल निभाने वाले Shivaji Satam ने बताया कि शो को बंद करने का फैसला चैनल का था। उन्हें दो दिन पहले ही पता चला कि शो को बंद किया जा रहा है। इससे पहले शो के टाइमिंग्स को लगातार चेंज किया जा रहा था। Kangana Ranaut के शो Lock Upp की अनाउंसमेंट हो गई है। खबर है कि इस शो के लिए Rohman Shawl, Shweta Tiwari, Anushka Sen और ब्लैक लोटस ऐप के फाउंडर Om Swami को अप्रोच किया गया है। शो 27 फरवरी से देखा जा सकेगा।
Akshay Kumar अक्सर ही अपनी फिल्म के प्रमोशन के लिए Kapil Sharma शो पर जाते रहे हैं, मगर हिंदुस्तान टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक अक्षय बच्चन पांडे के लिए कपिल के शो पर नहीं जाएंगे। बताया जा रहा है कि अक्षय और कपिल के बीच कुछ ठीक नहीं चल रहा है। दरअसल इसके पहले जब अक्षय शो पर गए थे तो कपिल ने उनसे पीएम के साथ किए गए इंटरव्यू को लेकर मजाक किया था। कहते हैं कि अक्षय इसका बुरा मान गए। Dark comedy short film Thank You For Sharing को Golden Short Film Festival में सिलेक्ट कर लिया गया है। ये इंडिया की इकलौती फिल्म है जिसे इस फेस्टिवल में सिलेक्ट किया गया है। Akshay Kumar की Prithviraj फिल्म विवादों में है। Karni Sena ने फिल्म पर बैन लगाने की मांग की है। उन्होंने आरोप लगाया है कि मूवी में Prithviraj को गलत तरीके से दिखाया जा रहा है। Karni Sena के दायर किए हुए पीआईएल पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने सेंसर बोर्ड से पूछा है कि क्या सेंसर बोर्ड ने मूवी को रिलीज करने की परमिशन दे दी है। Akshay Kumar और टाइगर श्रॉफ की फिल्म बड़े मियां छोटे मियां का फर्स्ट लुक 6 फरवरी को रिलीज किया जाना था, मगर लता जी के निधन के बाद मेकर्स ने इसे पोस्टपोन कर दिया है। Shahid Kapoor को Indian Cricket Team को बधाई देना महंगा पड़ गया। दरअसल इंडिया और इंग्लैंड के बीच हुए अंडर 19 वर्ल्ड कप फाइनल में जीतने के बाद शाहिद ने उन्हें बधाई देने के लिए जिस फोटो का इस्तेमाल किया वो 2018 की है। इसे लेकर लोगों ने शाहिद की ट्रोलिंग शुरू कर दी। तो बस ये थी आज की बड़ी खबरें। अब मुलाकात होगी कल, तब तक जुड़े रहिए हमसे और हमारे नए चैनल Lallantop Cinema को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया।
थिएटर और ओटीटी में क्या बढ़िया आया, एक बार रिव्यू तो बताओ।
जानने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें Lallantop Cinema.